हलो फरेंड्स विल्कम बैक तो दा चैनल तो कैसे हैं आप लोग तो दोस्तों आज मैंने अरभी प्यो मेंस का मॉक नमबर थी दिया था प्रैक्टिस मॉक का तो देखते हैं कि क्या स्कोर काट रहा अगर आपने भी ये मॉक दिया होगा तो अपना स्कोर काट जरूर से रिकिस क्योंकि दिस इस माई फॉस्ट मेंस एक्जामनेशन फॉर आरवी पी यो मेंस तो मुझे कोई आडिया नहीं थे किस तरीके के कोशन साते हैं आप लोग प्लीज बताएगा क्या एक्जाम का लेवल इससे थोड़ा डिफकल्ट होता या इस पेपर जो मॉक पेपर है उससे अ 28.3 परसेंटाइल है और चोटल कोशन की बात करें तो 102 मैंने अटेम्ट किये थे और 65 मेरा सही गया है 37 रॉंग अब सेक्शनल वाइस देख लेते हैं रिजनिंग में टोटल 16 अटेम्ट किये थे 15 सही एक गलत हुआ है और स्कूर की बात करें तो मेरा स्कूर रहा 18.44 और जो पड़ेगा कॉंप्यूटर के लिए ऐसा नहीं की कॉंप्यूटर है तो इग्नॉर नहीं कर सकते किसी भी टॉपिक सब्सेक्ट को उसके बाद जीए की बात करें तो जीए में मैंने यहां पे 23 अटेम्ट किये थे और 11 सही 12 मेरा रॉंग हो गया तो अभी जीए में में मेहनत करना बाकी है एवरेज इसका 6.8 था मेरा 8 नमबर आया है उसके बाद इंग्लिस ने मैंने हिंदी बनाया था और हिंदी में यहां पे कोशन की बात करें तो मैंने टोटल 31 एटेम्ट किये थे 6 रॉंग हो गये 25 सही है और मार्क्स मेरा 23.50 एवरेज इसका था 3.9 ठीक है तो मैंने हिंदी की बात करें तो मैंने टोटल 10 कोशन अटेम्ट के थे 2 रॉंग हो गया और मार्क्स मेरा 9.38 और एवरेज इसका स्कोर्ट था 3.21 ठीक है तो यह ओवराल जो है सेक्शनल बाइज मैंने आप लोग को दिखाते है और फिर से मैं आप लोग को बोड़ आँ कि आप अपना स्कोर जो है जरूर कमेंट सिक्षन में में सुन किसे और प्लीज बताएगा कि एक्जाम का लेबल जो है इससे अप होता है या इससे थोड़ा डाउन होता है या सेम इसी लेबल का होता है ठीक है बागे पढ़ते रही है खुस रही है थैंक्यू